वेलकम टू अलिम्टेड ग्यान आज का टॉपिक है क्रीप रेट इस्टेस्टम्प्रेचर एफेक्ट दखेंगे इस ग्राफ में भी आगे तू मोस्त इंपोर्टेंट परामिटर दाफ इंफ्लूएंस क्रीप रेट इसको देखेंगे हमारे यहां पर इसको आता है एक्जाम पर इसको ड्राइब करते हैं यह है क्रीप स्टेंड डिए डी डी स्टेंड बाइ डी टाइम दी हमारा ड्राइब रहता है ची है कॉंस्टेंट एम और बी आर एक्स्पोनेंट डिपेंड ओन दे क्रीप मेकनिजम पर एम और बी हमारा फिर क्यूं क्यूं है एक्टिवेशन एनरजी ऑफ क्रीप मेकनिजम यह आप जानते हैं यह स्ट्रेस है डी हमारा ग्रेंड साइज ऑफ दी माटेरियल है यह और क्य है बोल्च मेंड कॉंस्टेंट और टी है एबसलूट टंपरेचर यह ग्राफ है इस्ट्रेन और टाइम का, यह पहला है T1, T2, T3, T4, T5, T1 छोटा है, T2 उससे छोटा है, लेस देन है, T3 लेस देन 4, T4 लेस देन T5, ठीक है, इसी दरा स्ट्रेस भी होगा, दिहे दरे घर्टे चला जाएगा, दुसरा टॉपिक है, क्रिप मेकानिजम, क्रिप मेकानिजम, क्रिप मैकानिजम is a क्रिप depends on the stress as well as temperature, क्रिप मेकानिजम जो depends on the temperature depend on the the Grade एंड ओर यह इंड डिस डिस लॉकेशन कंडिशन दे वेडियोस क्रिप मेकनिजम ओकर इन वीच इन वीच एस फोलोगोज कि प्रेट का जो देख लेते हैं किस की जो प्रेक्राइब हमारे पास है पहला है बल्क डिफ्यूजन जिसको नेब्रो हैरिंट क्रिप करते हैं इसमें क्या होता है क्रिप रेट इंक्रिजेज एज रेंज साइज इंक्रिजेज हमारा यह देख सकते हैं जब इस पर फोर्स पड़ेगा इस पर तो यह यह जब कॉंप्रेज होगा थी यह टेंज साइल होगा और यहां हमारा यह मेजिन लाइन है डाटम के वैकेंसी यह इधर जाएगा और यह अंदर का इधर इसी तरह सेकेंड है ग्रें प्रॉन्टरी डिफ्यूजन जिसको अमलब करते हैं केवल क्रिप इसमें क्या आता है स्ट इसमें होता है इसमें होता है इसमें होता है ओकर इन पॉलिमर पॉलिमर और विसकोलियर मतेरियल थैंक्यू जो यह इसमें होता है झाल